हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका कुशल गृहिणी में। आज मैं जो रेसिपी आपको बताने वाली हूँ वो है कम ऑयल में चक्की फ्रेश आटा व आलू से बने चटपटे समोसे, जो सबकी पसंद होते हैं। अधिकतर समोसे दोस्तों मैदे से डीप फ्राई करके बनाए जाते हैं, जिसके कारण समोसे हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम है उसको नुकसान करते हैं और साथ साथ जो हमारी इम्यूनिटी होती है उसको भी कमज़ोर करते हैं। लेकिन आज हम बनाएंगे चोकर युक्त घर के आटे से बने आलू के समोसे, जिसमें ऑयल भी कम यूज़ होगा और जो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छे होंगे। ये देखिए, शानदार कुरकुरे समोसे मैंने बनाए हैं ओवन पर। अब समोसे के लिए डो तैयार करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बड़े बाउल में दो कप आटा लिया है। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच अजवाइन और एक छोटा चम्मच नमक। और अब ऑयल को मिलाते हुए इस तरह से आटे को हाथ से मसलते रहेंगे जब तक आटा जो है वो लड्डू की तरह एकजुट ना हो जाए। और ये हमारा आटा तैयार हो चुका है। आटे को ठीक से मोइन करने के लिए मैंने इसमें लगभग एक चौथाई कप ऑयल का यूज़ किया है। अब इसे धीरे-धीरे हम पानी मिलाते रहेंगे। इसका जो डो है वो हमने सख्त ही रखना है, क्योंकि समोसे के लिए हमें सख्त ही डो चाहिए होता है, ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करना है। डो तैयार होने के बाद इसे हम पंद्रह मिनट के लिए ढककर छोड़ देंगे। चलिए तैयार करते हैं स्टफिंग, जिसके लिए मैंने लिया है एक पैन में एक चम्मच ऑयल, इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और आंच को लो करते हुए उसमें हम रोस्ट करेंगे मसाले और डालेंगे हाफ चम्मच मिर्च, हाफ चम्मच हल्दी, हाफ चम्मच धनिया और हाफ चम्मच गरम मसाला। और नमक जो है वो हम स्वादानुसार डालेंगे। और चम्मच से चलाते हुए मसालों को रोस्ट होने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। भुने हुए मसालों से अच्छी सी खुशबू आ रही है और मेरे जो मसाले हैं वो अच्छे से पक चुके हैं और उनकी खुशबू भी अच्छी आ रही है। अब इसमें डालेंगे हम चार बड़े बॉइल्ड आलू और एक कप उबली हुई मटर और इन सबको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर पकने के बाद हम गैस को बंद करने बंद कर लेंगे और ये तैयार है हमारे समोसे के लिए स्टफिंग। अब एक आटे की बॉल लेकर उसे रोटी की शेप में बेल लेंगे। दोस्तों, यहाँ पर मैंने आटा सख्त ही लिया है, जिसके जिससे इसके किनारे थोड़े से फट रहे हैं, लेकिन इससे समोसे बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब इसे बीच में से दो पार्ट से अलग कर लेंगे। एक पार्ट को हाथ में लेकर इसे किनारे पर थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए किनारों से दबाकर बंद कर लेंगे। अब एक चम्मच स्टफिंग लेकर इसके कॉर्नर पर अच्छे से भर लेंगे। अब समोसे में पूरी स्टफिंग भर लेंगे और ऊपर से इस प्रकार से पकड़ते हुए इसको बंद कर लेंगे।
देखिए ये समोसा तैयार है। इसी तरीके से हम बाकी के सारे समोसे भी तैयार कर लेंगे। अब मैंने oven safe non stick plate ली है, जिसे हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और सभी समोसों को इस पर लगा देंगे। समोसों को भी ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। अब माइक्रोवेव ओवन को कन्वेक्शन मोड पर 180 डिग्री सेल्सियस पर प्रीहीट करेंगे। ओवन प्रीहीट हो चुका है। इसे 35 मिनट के लिए सेट करते हुए समोसों को बेक करेंगे। यहाँ पर समय कम या ज़्यादा भी हो सकता है, आप बीच बीच में इसे चेक करते रहें। बस आपको समोसा गोल्डन ब्राउन होने तक बेक करना है। अब आधा घंटा हो चुका है। देखिए समोसे कितने अच्छे से सिक चुके हैं, एकदम खस्ता और कुरकुरे बने हैं और देखने में भी शानदार लग रहे हैं। अब एक समोसा तोड़कर चेक करते हैं, एकदम करारे और खस्ता हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये रेसिपी? आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, ताकि आगे मैं आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो ला सकूं। Thank you, bye.